आप सभी लोगों ने देखा होगा कि कल कई घंटों तक एक हैशटैग को ब्लॉक करके रखा गया था, यानी कि उसे रोका गया था। इससे पहले आपने देखा होगा कि किसान आंदोलन हो या छात्रों के द्वारा बेरोजगारी का मुद्दा हो, इस पर कई मौके आए हैं जब आपने देखा है कि इस तरह के जो भी सोशल साइट्स हैं, इन्होंने उनके मतलब एक तरह से ट्विटर पे से आप देखते हैं कि उनके ट्वीट भी हटा दिए जाते हैं। अभी कुछ ही दिन पहले आप लोगों ने देखा होगा कि अगर आप ऑक्सीजन के बारे में कुछ या कोरोना वायरस से अगर आप पीड़ित हैं और आपने कोई शिकायत की और आपने स्वास्थ्य व्यवस्था की खस्ता हालत को दिखाया, उस समय भी आपके कई ट्वीट डिलीट कर दिए गए थे। आप समझ रहे हैं? आपने देखा होगा कि कई किसान आंदोलन जब चरम पर था, उस समय आपने देखा होगा कि कई ब्लॉक भी किए गए थे अकाउंट। और आप सोचिए कि अगर इस तरह की सोशल मीडिया अगर सरकारों के कहने पर चलने लगे तो आप समझिए कि आपके ट्वीट ये हो या आप कहीं कुछ बात लिखते हैं तो वो तुरंत हटा देंगे आराम से। फिर चाहे वो आप समझिए, चाहे वो बात अच्छी हो या गलत हो, आप समझ सकते हैं कि आपने प्रधानमंत्री को चुना हुआ है, हमारे देश में लोकतंत्र है, तो क्या आप उनकी बुराई नहीं कर सकते हैं? अगर कुछ कहीं गलत है तो क्या उनकी बुराई नहीं कर सकते हैं? इस तरह की बातें आप इसीलिए कहता हूँ कई बार कि वो आप समझिए कि आपके यहाँ जितने भी इंडेक्स यानी कि रैंकिंग निकलती है उनमें हम लोग नीचे से टॉप कर रहे होते हैं, ऊपर से टॉप नहीं, मतलब हमारी अच्छी स्थिति नहीं है। लोकतंत्र के मामले में ले लीजिए, स्वतंत्रता के मामले में ले लीजिए, मीडिया की प्रेस स्वतंत्रता के मामले में ले लीजिए, आप लोग सभी में हमारी खस्ता हालत है इन्हीं सब कारणों के कारण। देखिए, आपने देखा होगा कि कंपनी Facebook ने हैशटैग resign modi को बाधित कर दिया और जिसमें कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने की सरकार के तरीकों की आलोचना करते हुए प्रधानमंत्री से इस्तीफे की मांग की जा रही थी। और आप समझ सकते हैं कि जो लोग इस तरह के जो भी आप समझिए कि एक तरह से हैशटैग लगा रहे थे, तो आप समझिए वो हमारे ही देश के लोग हैं और कहीं ना कहीं आप समझ सकते हैं कि वो असंतुष्ट हैं। और आज की जो स्वास्थ्य व्यवस्था की खस्ता हालत बनी हुई है, इससे तो मुझे लगता है कि हर व्यक्ति लगभग अगर उसे हकीकत मालूम होगी तो वो असंतुष्ट रहेगा। ये कह सकते हैं आप लोग कि इसमें प्रधानमंत्री की अकेली कोई गलती नहीं है, लेकिन आप समझिए कि एक तरह से ये तो जग जाहिर है कि हमारी खस्ता हाल, मतलब स्वास्थ्य व्यवस्था की क्या हालत है, हमारे देश में कोरोना की क्या हालत है। आप समझिए कि मीडिया, अंतर्राष्ट्रीय मीडिया ने भी बुराई की हुई है कि हमारे यहाँ अंधभक्ति, एक तरह से आपको धर्म और नेताओं की विफलता के कारण ये कोरोना वायरस की तेजी से बढ़ोतरी हुई है। तो इसमें कौन सी शक है, कौन सा नया है? और आप सभी लोगों को ये भी मालूम होगा कि आपको मौलिक अधिकार दिए गए हैं। आप सभी जानते हैं कि संविधान के भाग तीन में आपको अधिकार दिए गए हैं, चाहे आपका धर्म मानने का अधिकार हो, बोलने का अधिकार हो, समझ रहे हैं आप लोग, या फिर कोई संगठन बनाने की बात हो। और आप जानते हैं कि जब आपके अधिकारों का हनन होता है तो आर्टिकल बत्तीस यानी कि अनुच्छेद बत्तीस के तहत आप लोग सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, आर्टिकल दो सौ छब्बीस के तहत आप लोग हाई कोर्ट जाते हैं, और ये दोनों न्यायालय आपके अधिकारों की एक तरह से रक्षा भी करते हैं। कई घंटों के बाद आप देखेंगे इस हैशटैग को बहाल करते हुए कंपनी ने कहा है कि उस, उसने गलती से यह कदम उठाया था। और आप सभी जानते हैं, इसमें बताने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। बस इस बात को इसलिए देख रहा हूं कि आप लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं। आप समझ सकते हैं कि अगर मान लीजिए ऐसा हो जाए कि सुप्रीम कोर्ट, आप समझिए कि अगर सरकार जो भी सत्ता पक्ष में हो उसके कहने पर चलने लगे, चुनाव हो या फिर इस तरह की जो भी संस्थाएं हों, सभी उसके कहने पर चलने लग जाए, तो क्या लोकतंत्र का कोई मतलब रहेगा? और देखिए, मोदी के समय ही या फिर इस सत्ता पक्ष के समय ही ऐसी बात नहीं रही है। इंदिरा गांधी के समय आप लोग जाइए, हर समय आप लोगों को देखने को मिलेगा कि इन संस्थाओं का दुरुपयोग किया जाता है और मीडिया पर काफ़ी प्रतिबंध लगाए जाते हैं सरकारों के द्वारा, कोई भी सरकार रही हो, ठीक है, क्योंकि उन्हें अपनी बुराई सुनना पसंद ही नहीं है। गलत हो फिर भी बुराई सुनना पसंद नहीं है। और आप लोग वैसे भी निजी जीवन में ले सकते हैं, अगर सामने वाला बुरा है आप उसे बुरा कह दीजिए, वो आपसे रिश्ते खत्म कर देगा, आपसे दुश्मनी रख लेगा, आपकी बातों का बुरा मान जाएगा। और यही आप लोग आज़ादी के पहले जाइए, अगर किसी नेता में कोई प्रॉब्लम हुआ करती थी, कोई बुराई हुआ करती थी, तो वो बड़ा हंसते थे और वो अपनी गलतियों को सुधारते थे। तो वो कहते हैं ना कि वो आजकल सच बोलने की छोड़िए, लोग सच सुनना पसंद नहीं करते हैं, ये हालत बन चुकी है। कंपनी ने बुधवार को हैशटैग को बाधित करने के कदम पर गुरुवार को सफाई देते हुए कहा है कि यह सरकार के आदेश पर नहीं किया गया था। फेसबुक पहली सोशल मीडिया कंपनी है जिसने कोविड नाइन्टीन महामारी पर सरकार की आलोचना करने वाले पोस्ट को सेंसर किया है। आप समझ सकते हैं, यानी कि फेसबुक बड़ा वफादारी निभा रहा है सरकार के प्रति। और आप समझ सकते हैं कि क्यों निभा रहा है, क्योंकि सबसे ज़्यादा फेसबुक यूजर हमारे भारत में ही है।
और जिस तरह से आपने देखा है टिकटॉक पर बैन लगा दिया, हो सकता है कल Facebook पर बैन लगा दे। तो Facebook तो ये आप समझ सकते हैं कि सत्ता पक्ष के एक तरह से उसी में रहेगा ना। आप भी तो अधिकतर लोगों को देखते होंगे कि सत्ता पक्ष के पक्ष में ही अधिकतर बोलते हैं, क्योंकि उन्हें अपना काम करना है। ठीक है, अगर आप सत्ता पक्ष के खिलाफ जाएंगे तो कल आपका एक तरह से आपको हानि भी पहुंचा सकती है। आप लोगों ने इंदिरा गांधी के समय भी देखा होगा कि आपातकाल के दौरान जिसने भी मुंह खोला था उसे जेल में डाल दिया गया था। लेकिन आपने देखा है कि इंदिरा गांधी के समय, उस समय को हम लोग अपने इतिहास का काला दिन कहते हैं, समझ रहे हो? उस समय के जो भी नेता जेल गए उन्हें हम लोग कितना याद रखते हैं, सम्मान देते हैं। ट्विटर ने भी सरकार के आदेश पर और फर्जी खबर करार दिए जाने पर कई पोस्ट को हटाया है और यहाँ तक पहुंच बाधित की है। तो ये सभी देखिए जो भी सोशल मीडिया साइट्स हैं, अधिकतर आप कह सकते हैं कि सरकार के कहने पर ही काम कर रहे हैं। इस बारे में इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने ट्वीट कर कहा है कि सरकार ने इस हैशटैग को हटाने का कोई निर्देश नहीं दिया था और हैशटैग ने भी, Facebook ने भी स्पष्ट किया है कि उस, उसने गलती से उसे हटाया है। मंत्रालय ने कहा है कि मीडिया की बहुत अहम भूमिका हमारे अग्नि मोर्चे पर कार्य करने वाले कर्मियों और चिकित्सा पेशेवरों की कोशिश को कई गुना करने में है और इस तरह के संवेदनशील समय में हम मीडिया साझेदार सहित आम भारतीयों का आह्वान करना चाहते हैं कि हम एकजुट होकर इस महामारी से लड़ सकते हैं। और उनने कितना लड़ा है ये दुनिया देख रही है। प्रधानमंत्री को बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस्तीफे की मांग को लेकर चलाए जा रहे हैशटैग को Facebook ने घंटों बाद ही रखा और उपयोगकर्ता अगर इस हैशटैग की तलाश करते तो संदेश आ जा रहा था कि अस्थायी रूप से इस तक पहुंच बाधित कर दी गई है, यानी कि आपको रोक दिया गया है, क्योंकि पोस्ट में मौजूद कुछ सामग्री हमारे समुदाय मानकों के विपरीत है। और Facebook समय-समय पर हैशटैग और पोस्ट की को विभिन्न कारणों से बाधित करता रहा है। कुछ को तो व्यक्तिगत रूप से हटाया जाता है, जबकि कुछ स्वतः हट जाते हैं, बाधित हो जाते हैं। आप समझिए कि नफरत फैलाने वाले, आप देखते हैं कि धार्मिक समुदाय या धर्म के नाम पर, किसी समुदाय जाति के नाम पर जो नफरत फैलाते हैं उनकी पोस्टों को नहीं हटाया जाता, हकीकत में उन्हें हटाना चाहिए। लेकिन आप देख सकते हैं हैशटैग resign modi को बाधित कर, करने का मामला पश्चिम बंगाल चुनाव के आखिरी चरण से पहले आया है और केंद्र सरकार कोविड नाइन्टीन महामारी से निपटने के तरीकों को लेकर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय मीडिया की आलोचना का सामना कर रही है। देखिए, आप लोग हो सकता है कि हजारों लोगों का मुंह बंद करवा सकते हैं, आप में अगर बुराई है तो एक आदमी तो कम से कम उठेगा, एक आदमी तो सच बोलेगा। आपकी बुराई तो आप समझिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी हो रही है, आपकी विफलताओं की बात की जा रही है, तो क्या आप उन्हें भी चुप करा लेंगे? खैर छोड़िए। स्वतंत्र शोध परियोजना ल्यूमेन डाटाबेस के हवाले से कहा गया है कि सरकार के अनुरोध पर सांसदों, विधायकों और फिल्मकारों के पोस्ट सहित 50 से अधिक पोस्ट सोशल मीडिया से हटाए गए हैं। सोशल मीडिया मंचों को महामारी से लड़ने में उत्पन्न होने वाली किसी बाधा को रोकने और कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए पोस्ट हटाने को कहा गया है। चलिए अच्छी बात है। आप लोग क्या सोचते हैं ये ज़रूर मायने रखता है। हम क्या सोचते हैं, न्यूज़पेपर क्या लिखते हैं, ये अलग बात होती है। आप क्या सोचते हैं? बाद में कहा गलती से हुआ बाधित। कंपनी ने बुधवार को हैशटैग को बाधित कर के कदम पर गुरुवार को सफाई देते हुए कहा कि यह सरकार के आदेश पर नहीं किया गया था। फेसबुक पहली पहली सोशल मीडिया कंपनी है जिसने कोविड नाइन्टीन महामारी पर सरकार की आलोचना करने वाले पोस्ट को सेंसर किया है और ट्विटर ने भी सरकार के आदेश पर और फर्जी खबर करार दिए जाने पर कई पोस्ट को हटाया है या वहां तक पहुंच बाधित की है। यानी कि अगर इस तरह की देखिए कोई पोस्ट हटाए जाते हैं, हमें भी तो मन की बात करने का अधिकार दिया गया है, तो आप समझ सकते हैं कि एक तरह से क्या स्थिति बनेगी। हमारी स्वतंत्रता का कोई मतलब भी तो नहीं रहेगा, हमारे अधिकारों का मतलब भी तो नहीं रहेगा। और आप समझ सकते हैं कितने लोग अपने अधिकारों के प्रति जागरूक हैं। आप अभी कुछ बोलिए, आपको उठा के थाने में डाल दिया जाएगा। खैर छोड़िए, आप लोग बस मैं न्यूज न्यूज़पेपर पढ़ रहा था तो मुझे लगा कि आप लोग क्या सोचते हैं, आपसे पूछना चाहिए इसके बारे में, क्योंकि कुछ दिन पहले आप लोगों ने बेरोजगारी पर भी काफ़ी वो किया हुआ था, तो आपने देखा था कि काफ़ी उसमें से भी पोस्ट हटाए गए थे। चलिए खैर देखते रहिए क्या क्या देख, दिन देखने के लिए मिलते रहेंगे, कम से कम इतिहास में ये सब दर्ज तो होता रहेगा, ठीक है। वरना इंदिरा गांधी को आप समझिए कि बहुत कुछ काम किया हुआ था। आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए थे। इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी थी, लेकिन उन्होंने जो गलती की थी उसकी वजह से उन, उनकी एक तरह से जो अच्छाई भी थी वो भी ख़त्म हो चुकी थी, ठीक है। चलिए बढ़िया है, लगे रहिए आप लोग।